आज हम बात करने वाले हैं कि आप Whatsapp Ka Photo Video अपने फ़ोन की गैलरी में कैसे ला सकते हैं। यानी कि अगर आपको कोई व्हाट्सएप पर फ़ोटो वीडियो सेंड करता है तो वो आपके फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज यानी कि आपके फ़ोन की गैलरी में नहीं आता है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले व्हाट्सएप को ओपन करिए। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद ऊपर राइट साइड कॉर्नर में थ्री डॉट पर क्लिक करिए, यानी कि तीन डॉट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद एक सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, सेटिंग्स पर क्लिक करिए और सेटिंग्स में आने के बाद एक ऑप्शन आएगा अकाउंट और एक ऑप्शन आएगा चैट्स, तो चैट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। अब आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन आएगा थीम, वॉलपेपर और एक ऑप्शन है चैट सेटिंग्स, और चैट सेटिंग्स में फर्स्ट ऑप्शन आएगा एंटर is send और सेकंड ऑप्शन आप देख सकते हैं media visibility, show newly downloaded media in your phone's gallery. तो यहाँ से आप इस ऑप्शन को चालू कर दीजिए कुछ इस टाइप से, और इसे चालू करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका फ़ोटो वीडियो जो भी व्हाट्सएप पर कोई सेंड करेगा वो आपकी गैलरी में आ जाएगा, यानी कि आपकी फ़ोन की गैलरी में सेव हो जाएगा। तो यहाँ पर हम अपने दूसरे फ़ोन से आपको एक फ़ोटो सेंड करके दिखा देते हैं और आप देख सकते हैं उसके बाद वो हमारे फ़ोन की गैलरी में शो होने लग जाएगा। तो यहाँ पर हमारे व्हाट्सएप पर एक फ़ोटो आ चुका है, तो हम इसे ओपन करते हैं और आप देख सकते हैं ये फ़ोटो आया है। और अब इसे अपने फ़ोन की गैलरी में जाकर चेक कर लेते हैं कि ये फ़ोटो हमारे फ़ोन की गैलरी में आया है या फिर नहीं। तो यहाँ पर गैलरी को ओपन करते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी व्हाट्सएप इमेजेस में ये वाला फ़ोटो आ चुका है कुछ इस तरह से। तो इस तरह से आप Whatsapp की फ़ोटो वीडियो को अपने फ़ोन की गैलरी में ला सकते हैं। अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर इस मेथड को फॉलो करके आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।